पिछले दिनों जिस बात ने हम सब का ध्यान आकर्षित किया वह है चीता चीतों पर बात करने के लिए धेर सारे मेसेजिज आये हैं वह चाहे उत्तरकदेश के अरुनकुमार गुपता जी हो और फिर तेलंगना के एन रामचंदरन रगुराम जी गुजरात के राजन जी हो और फिर दिल्ली के सुब्रज जी देश के कोने कोने से लोगों ने भारत में चीतों के लोटने पर खुशिया जताई है एक सो तीस करोड भारत वाजी खुश है गर्व से भरे है यह है भारत का प्रकुरूति प्रेव इस बारे में लोगों का एक कॉमन सवाल यही है कि मुदी जी हमें चीतों को देखने का अवसर कब मिलेगा साथियों एक टास्क फोर्स बनी है यह टास्क फोर्स चीतों की मॉनिटरिंग करेगी और यह देखेगी कि यहां के माहोल में वो कितने घुल मिल पाए है इसी आधा पर कुछ महिने बाद कोई निर्ने लिया जाएगा और तब आप चीतों को देख पाएंगे लेकिन तब तक मैं है आप सब को कुछ कुछ काम सौप रहा हूं इसके लिए माय गौग के प्लेटफॉर्म पर एक कंप्पटिशन आविजित किया जाएगा जिसमें लोगों से मै कुछ चीजें शैर करने का आगरह करता हूं चीतों को लेकर जो हम अभ्यान चला रहे हैं आखिर उस अभ्यान का नाम क्या होना चाहिए क्या हम इन सभी चीतों के नामकरण के बारे में भी सोच सकते हैं कि इन में से हरे को किस नाम से बुलाया जाए वैसे ये नामकरण अग में सहज ही अपनी और आकरसित करती हैं यही नहीं आप ये भी बताएं आखिर इंसानों को एनिमर्स के साथ कैसे बिहेव करना शोहिए हमारी fundamental duties में भी तो respect for animals पर जोड़ दिया गया है मेरी आप सभी से अपील है कि आप इस competition में जरूर भाग लीजिए क्या पता इनाम स्वरू चीते देखने का पहला आउसर आपको ही मिल जाए मेरे प्यारे देशवासियों आज 25 सितंबर को देश के प्रखर मानुताबादी चिंतक और महान सपूत दिन दयल उपाज़जी का जन्मदिन मनाये जाता है किसी भी देश के युवा जैसे जैसे अपनी पहचान और गवरों पर गर्व करते हैं उन्हें अपने मौलिक विचार और दर्शन उतने ही आकरशिप करते हैं दिन दयल जी के विचारों की सबसे बड़ी खुबी यही रही है उन्होंने अपने जीवन में विश्व की बड़ी बड़ी उथल पूथल को देखा था वो विचार धारों के संगर्सों के साक्षी बने थे इसलिए उन्होंने एकात्म मानव दर्शन और अंतियोदे का एक विचार देश के सामने रखा जो पूरी तरह भारतिय था दिन दयल जी का एकात्म मानव दर्शन एक ऐसा विचार है चो विचार धारा के नाम पर द्वन्त और दुराग्र से मुक्ति दिलाता है। उन्होंने मानों मात्र को एक समान मानने वाले भारतिय दर्सन को फिर से दुनिया के सामने रखा। हमारे सास्त्रों में कहा गया है आत्मबत सर्वभूत एशुग। अर्थाथ हम जीव मात्र को अपने समान माने अपने जैसा व्यहवार करें आधुनिक सामाजिक और राजनेतिक परिप्रेक्ष में भी भारतिय दर्सन कैसे दुनिया का मार्दर्सन कर सकता है। दिन्दैल जी ने हमें सिखाया एक तरह से आज़ादी के बाग देश में जो हीन भावना थी उससे आज़ादी दिलाकर उन्होंने हमारी अपनी बहुदिक चेतना को जागरत किया। वो कहते भी थे हमारी आज़ादी तभी सार्थक हो सकती है जब वो हमारी संस्कृति और पहचान की अभिवक्ति करे। इसी विचार के आधार पर उन्होंने देश के विकास का वीजन निर्मित किया था। दिन दयल उपाद जी कहते थे कि देश की प्रगति का पैमाना अंतिम पायदान पर महजुद व्यक्ति होता है। आज हादि के अमरित काल में हम दिन दयल जी को जितना जानेंगे उनसे जितना सिखेंगे देश को उतना ही आगे लेकर जाने की हम सब को प्रेणा मिलेगी। मेरे प्यारे देश्वासियों आज से तीन दिन बात यानी 28 सितंबर को अमरित महुत्सव का एक विशेश दिन आ रहा है। इस दिन हम भारत मा के वीर सपूत बगत सहींजी की जैनती मनाएंगे। बगत सहींजी की जैनती के ठीक पहले उन्हें स्रद्धांजली स्वरूप एक महत्वपुन नेने किया है। यह तय किया है कि चंडिगर्ट एरपोर्ट का नाम अब शहीद बगत सहींजी के नाम पर रखा जाएगा। इसकी लंबे समय से प्रतिक्षा की जा रही थी। मैं चंडिगर्ट, पंजाब, हर्याना और देश के सभी लोगों को इस नेने की बहुत बदबधाई देता हूँ। साथियो, हम अपने स्वतंतरता सेनान्यों से प्रेणा ले, उनके आदर्सों पर चलते हूए उनके सपनों का भारत बनाएं, यही उनके प्रति हमारी सरधाजली होती है। शहीदों के समारक उनके नाम पर स्थानों और स्थानों के नाम हमें कर्तव्य के लिए प्रेणा देते हैं अभी कुछ दिन पहले ही देश ने कर्तव्य पत पर नेता जी सुभाच अंदर बोश की मुर्ति की स्थापना के जरीए भी ऐसा ही एक प्रयास किया है और अब सहीद भगत्सी के नाम से चंडिगड एरपोर्ड का नाम इस दिशा में एक और कदम है मैं चाहूंगा अमरित महोच्षव में हम जिस तरह स्वतनत्रता सेनानियों से जुड़े विशेश अवसरों पर सेलिबरेट कर रहे हैं उसे तरह 28 सितंबर को भी हर युवा कुछ नया प्रयास अवश्य करें वैसे मेरे प्यारे देश फास्यों आप सभी के पास 28 सितंबर को सेलिबरेट करने की एक और वज़े भी है जानते हैं क्या है मैं जरिब दो शब्द कहूंगा लेकिन मुझे पता है आपका जोश चार गुना जादा बढ़ जाएगा ये दो शब्द है सर्जिकल स्ट्राइक बढ़ गया न जोश हमारे देश में अमरित महोत्सव का जो अभियान चल रहा है उन्हें हम पूरे मनोयोग से सेलिबरेट करें अपनी खुशियों को सब के साथ साजा करें मेरे पैरे देशवास्यों कहते हैं जीवन के संगर्सों से तपे हुई व्यक्ति के सामने कोई भी बाधा टिक नहीं पाती अपनी रोज मर्रा के जिन्दगी में हम कुछ ऐसे साथ्यों को भी रेखते हैं जो किसी ना किसी सारिजिक चुनोती से मुकाबला कर रहे हैं बहुत से ऐसे भी लोग हैं जो या तो सुन नहीं पाते या बोलकर अपनी बात नहीं रख पाते ऐसे साथ्यों के लिए सबसे बड़ा संबल होती है साइन लेंग्वेज लेकिन भारत में बरसों से एक बड़ी दिक्कत ये थी कि साइन लेंग्वेज के लिए कोई स्पर्ष्ट हावभाव ताय नहीं थे स्टेंडर्स नहीं थे इन मुश्किलों को दूर करने के लिए ही वर्थ 2015 में इन्जियन साइन लेंग्वेज रिसर्च एंड ट्रेनिंग सेंटर के स्थापना गुई थी मुझे खुशी है कि इस होंस्थान अब तक 10,000 वर्ड्स और एक्स्परेशन्स की डिक्षनेरी तयार कर चुका है दो दिन पहले यानि 23 सितंबर को साइन लेंग्वेज डे पर कई स्कुली पारक्रमों को भी साइन लेंग्वेज में लॉंच किया गया है साइन लेंग्वेज के 23 स्टांडर को बनाये रखने के लिए राष्ट्रिय सिक्षा निती में भी काफी बल दिया गया है साइन लेंग्वेज जो डिक्षनेरी बनी है उसके वीडियो बना कर भी उनका निरंतर प्रसार किया जा रहा है यूटूब पर कई लोगों ने कई संस्थानों ने इंडियन साइन लेंग्वेज में अपने चैनल सुरू कर दिये हैं यानि साथ आठ साल पहले साइन लेंग्वेज को लेकर जो अभियान देश में प्रारम्भ हुआ था अब उसका रहाब लाखों मेरे दिव्यान भाई बहनों को होने लगा है हर्याना के रहने वाली पूजाजी तो इंडियन साइन लेंग्वेज से बहुत खुश है पहले वो अपने बेटे से ही समभाद नहीं कर पाती थी लेकिन 2018 में साइन लेंग्वेज की ट्रेनिंग लेने के बाद मा बेटे दोनों का जीवन आसान हो गया है पूजाजी के बेटे ने भी साइन लेंग्वेज सीखी और अपने स्कूल में उसने स्टोरी टेलिंग में प्राइज जीत कर भी दिखा दिया इसी तरह टिंका जी की 6 साल की एक बिटिया है जो सुन नहीं पाती है टिंका जी ने अपनी बेटी को sign language का course कराया था लेकिन उन्हें खुद sign language नहीं आती थी इस वज़े से वो अपनी बच्ची से communicate नहीं कर पाती थी अब टिंका जी ने भी sign language की ठेनी ली है और दोनों मा बेटी अब आपस में खुब बाते किया करती है इन प्रयासों का बहुत बड़ा राव किरला की मंजुजी को भी हुआ है मंजुजी जन्म से ही सुन नहीं पाती है इतना ही नहीं उनकी परेंट की जीवन में भी यह इस्तिती रही है ऐसे में sign language ही पूरे परिवार के लिए समवात का जरिया बनी है अब तो मंजुजी खुद ही sign language की teacher बनने का भी फैसला दे लिया है साथियों मैं इसके बारे में मन की बात में इसली भी चर्चा कर रहा हूँ ताकि Indian sign language को लेकर awareness बढ़े इससे हम अपने दिम्यां साथियों की अधिक से अधिक मदद कर सकेंगे भावी और बैनों कुछ दिन पहले मुझे ब्रेल में लिखी हेम कोष की एक copy भी मिली है हेम कोष असमिया भाषा की सबसे पुरानी dictionary में से एक है यह 19 वी सताब्दी में तयार की गई थी इसका संपादन प्रख्याद भाषा भी हेम चंद्रब बरुवाजी ने किया था हेम कोष का ब्रेल एडिशन करीब 10,000 पन्नों का है और यह 15 वल्यूम से भी अधिक में प्रकासिर होनी जा रहा है इसमें एक लाग से भी अधिक शब्दों का अनुवाद होना है मैं इस सम्वेदन सिल प्रयास की बहुत सराना करता हूँ इस तरह के हर प्रयास दिव्यां साथियों का कौशल और सामर्थ बदाने में बहुत मदद करते हैं आज भारत पारा स्पोर्ट्स में भी सफलता के परचम लहरा रहा है हम सभी कई टूर्नामेंट्स में इसके साक्षी रहे हैं आज कई लोग ऐसे हैं जो दिव्यांगों के बीच फिटनेस कल्चर को जमीनी स्थर पर भढ़ावा देने में जुटे हैं इससे दिव्यांगों के आत्मिस्वास को बहुत बल मिलता है मेरे प्यारे देश्वास्यों मैं कुछ दिन पहले सूरत की एक बिटिया अन्वी से मिला अन्वी और अन्वी के योग से मेरी वो मुलाकात इतनी यादगार रही है कि उसके बारे में मैं मन की बात के सभी स्रोताओं को जरूर बताना चाहता हूँ साथियो अन्वी जन्म से ही डाउन सिंड्रॉम से पीडित है और वो बच्पन से ही हार्ट की गंभीर बिमारी से भी जूजती रही है जब वो किवल तीन महने की थी तभी उसे ओपन हार्ट सर्जरी से भी गुजरना पड़ा इन सब मुश्किलों के बावजूद न तो अन्वी ने और नहीं उसके माता पिता ने कभी हार मानी अन्वी के माता पिता ने डाउन सिंड्रॉम के बारे में पूरी जानकरी खटा की और फिर ताई किया कि अन्वी की दुसरों पन दिरफ़ता को कम कैसे करेंगे उन्वी को पानी का ग्लास कैसे उठाएना जूते के फिते कैसे बांदा कपड़ों के बटन कैसे लगाना ऐसी छोटी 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 चीजे सिखाना शुरू किया कौन सी चीज की जग कहा है कौन सी अच्छी आधत होती है इस सब कुछ बहुत धैरिये के साथ उन्होंने अन्वी को सिखाने की कोशिश की बिटिया अन्वी ने जिस तरह सिखने की इच्छा सक्ति दिखाई अपनी प्रतिभा दिखाई उससे उसके माता पिता को भी भावत होस्ला मिला उन्होंने अन्वी को योग सिखने के लिए प्रेजित किया मुसीबत इतनी गंभीर थी कि अन्वी अपने दो पैर पर भी खड़ी नहीं हो पाती थी ऐसी परिस्तिती में उनके माता पिताजी ने अन्वी को योग सिखने के लिए प्रेजित किया पहली बार जब वो योग सिखाने वाली कोच के पास गई तो वे भी बड़ी दुविधा में थे कि क्या ये मासुम बच्ची योग कर पाएगी लेकिन कोच को भी शायद इसका अंदाजा नहीं था कि अन्वी किस मिट्टी की बनी है वो अपनी मा के साथ योग का अभ्यास करने लगी और अब तो वो योग में एक्सपर्ट हो चुकी है अन्वी आज देश भर के कंपोटिशन में हिस्सा लेती है और मेडल जिती है योग ने अन्वी को नया जीवन दे दिया अन्वी ने योग को आत्मसाथ कर जीवन को आत्मसाथ किया अन्वी के माता पिता ने मुझे बताया कि योग से अन्वी के जीवन में अद्भूत बलाव देखने को मिला है अब उसका सेल्फ कॉंफिडनस गजब का हो गया है योग से अन्वी की फिजिकल हेल्थ में भी सुधार हुआ है मैं चाहूंगा कि देश विदेश में मौझूद मन की बात के सुरोता अन्वी को योग से हुए लाप का विज्ञानिक अध्यान कर सके मुझे लगता है कि अन्वी एक बढ़िया केस्टरी है जो योग के सामर्थ को जाचना परक्षना चाहते हैं ऐसे विज्ञानिकों ने आगे आ करके अन्वी की इस सफलता पर अध्यान करके योग के सामर्थ से दुनिया को परिचित करना चाहिए ऐसी कोई भी रिसर्च दुनिया भर में दाउन सिंड्रॉम से पीडित बच्चों की बहुत मदद कर सकती हैं दुनिया अब इस बाद को स्विकार कर चुकी है कि फिजिकल और मेंटल वैलनेस के लिए योग बहुत जादा कारगर है विशेशकर डायविटीज और ब्लड प्रिसर से जूड़ी मुश्किलों में योग से बहुत मदद मिलती हैं योगी की ऐसी ही शक्ति को देखती हुए 21 जून को सयुक्त राष्ट ने अंतराष्टिय योग दिवस्त मनाना ताइक किया हुआ है अब युनाइटेड नेशन सयुक्त राष्ट ने भारत के एक और प्रियास को रेक्रिनाईज किया है उससे सम्मानित किया है ये प्रियास है वर 2017 में शुरू किया गया इंडिया हाइपर्टेंशन कंट्रोल इनिशेटिव इसके तहट ब्लड प्रिशर की मुश्किलों से जूज रहे लाखों लोगों का इलाज सरकारी सेवा केंदरों में किया जा रहा है जिस तरह इस इनिशेटिव ने अंतराष्टिय समस्ताओं का ध्यान अपनी और खीचा है वो अभुत्पुर्व है ये हम सब के लिए उत्सा बढ़ाने वाली बात है कि जिन लोगों का उप्चार हुआ है उनमें से करीब आधे का ब्लड प्रिशर कंट्रोल में है मैं इस इनिशेटिव के लिए काम करने वाले उन सभी लोगों को बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ जिनों ने अपने अथक परिश्रम से इसे सफल बनाया साथियों मानव जीवन की विकास यात्रा निरंतर पानी से जुड़ी हुई है चाहे वो समंदर हो नदी हो या तालाब भारत का भी सहुभागे हैं कि करीब साड़े साथ हजार किलोमेटर से अधीक लंबी कोस्ट लाइन के कारण हमारा समुद्र से नाता अतूट रहा है यह तटिय सिमा कई राज्यों और दिपों से होकर गुजरती है भारत के अलग अलग समुदायों और विविदताओं से भरी संस्कृति को यहा फलते फुलते देखा जा सकता है इतना ही नहीं इन तटिये इलाकों का खानपान लोगों को खुब आकरशित करता है लेकिन इन मजेदार बातों के साथ ही एक दूखत पहलू भी है हमारी ये तटिये क्षित्र परियावरन से जुड़ी कई चुरोतियों का सामना कर रहे है क्लाइमेट चेंज मरीन एकोसिस्टिम के लिए बड़ा खत्रा बना हुआ है तो दूसरी और हमारे बीचीच पर फैली गंद की परेशान करने वाली है हमारी ये जिम्मेदारी बनती हैं कि हम इन चुनोतियों के लिए गंभीर और निरंतर प्रयास करें यहां में देश के तटिये स्खित्रों में कोस्टल क्रिनिंग की एक कोशिश स्वच्छ सागर सुर्ख्षित सागर इसके बारे में बात करना चाहूँगा पांच जुलाई को शुरू हुआ यह अभ्यान बीते 17 सितंबर को विश्व कर्मा ज्यन्ति के दिन संपन हुआ इसी दिन कोस्टल क्रिनप डेवी था आधाधि के अमर्त महुत्सों में शुरू हुई यह महीम पचरतर दिनों तक चली इसमें जनभागीदारी देखते ही बन रही थी इस प्रयास के दोरान पूरे धाई महिने तक सफाई के अनेक कारकम देखने को मिले गोवा में एक लंबी हुमन चेन बनाई गई काकी नाड़ा में गणपती विसरजन के दोरान लोगों को प्लास्टिक से होने वाले नुक्सान के बारे में बताया गया एनेसेस के लगबग पाच हजार युवा साथ्यों ने तो तीश टन से अधिक प्लास्टिक एकत्र किया ओडिशा में तीन दिन के अंदर बीस हजार से अधिक स्कूली चात्रों ने प्रण लिया कि वे अपने साथ ही परिवार और रास्पास के लोगों को भी स्वच्छ आगर के लिए प्रेरीद करेंगे मैं उन सभी लोकों को बढ़ाई देना चाहूंगा जिन्हों ने इस अभ्यान में हिस्सा लिया इलेक्टेड ऑफिशल्स खासकर सहरों के मेर और गाओं के सरपंचों से जब मैं समबात करता हूं तो यह आगरत जरूर करता हूं कि स्वच् यूथ फर परिवर्तन पिछले आंट सालों से यह टीम स्वच्छता और दूसरी सामुदाई गतिविद्यों को लेकर काम कर रही है उनका मोटो बिल्कुल क्लियर है स्टॉप कंप्लैनिंग स्टार्ट एक्टिंग इस टीम ने अब तक शहर भर की 370 से जादा जगहों का इसान ने सौ से डेर सो नागरिक को जोड़ा है प्रत्येग रभिवार को यह कारकम सुबशुरू होता है और दोपर तक चलता है इस कारे में कच्रा तो हटाया ही जाता है देवारों पर पेंटिंग और आर्टिस्टिक स्कैचिज बनाने का काम भी होता है कई जगहों पर त यूत्फ और परिवर्तन के प्रयासों के बाद मैं आपको मेरट के कबार से जुगाड अभियान के बारे में भी बताना चाहता हूं यह अभियान परियावरन की सुरक्षा के साथ साथ शहर के संदरी करण से भी जुड़ा है इस मुहीम की खास बात यह भी है कि इसमें लोहे क स्क्रेप, प्लास्टिक वेस्ट, पुराने टायर और ड्रम जैसी बेकार हो चुकी चीजों का प्रयोग किया जाता है कम खर्चे में सार्वजनिक स्थलों का संदरी करण कैसे हो यह अभियान इसकी भी एक मिशाल है इस अभियान से जुड़े सभी लोगों की मैं रदय से सर रहाना करता हूँ मेरे पहरे देश वास्यों इस समय देश में चारों और उत्सव की रोनक है कल नवरात्री का पहला दीन है इसमें हम देवी के पहले स्वरूप माशाइल पुत्री के उपासना करेंगे यहां से नव दिनों का नियम सहियम और उपास फिर विज्यादस में क पर्व भी होगा यानि एक तरह से देखे तो हम पाएंगे कि हमारे पर्वों में आस्ता और आध्याद्विक्ता के साथ साथ कितना घहरा संदेश भी चिपा है अनुशासन और संयम से सिद्धी की प्राप्ति और उसके बाद विज्यादस का पर्व यही तो जीवन में किसी कि भी लक्ष को प्राप्त करने का मार्ग होता है दसरे के बाद धंतरस और दिवाली का भी परवाने वाला है साथियों बीतें वर्शों से हमारे त्योहरों के साथ देश का एक नया संकल्प भी जुड़ गया है आप सब जानते हैं यह संकल्प है वोकल फर लोकल का अब हम प्तिहोरों की खुशी में अपने लोकल कारीगरों को सिल्फकारों को और व्यापार्टियों को भी शामिल करते हैं आने वाले दो अक्तूबर को बापु की जन्ति के मोके पर हमेशा भ्यान को और तेज करने का संकल्प लेना है खादी, हैंडलूम, हैंड्रिकाफ ये सारे प्रोड़क के साथ साथ लोकल सामान जरूर खर दें आखिर इस त्योहार का सही आनन भी तब है जब हर कोई इस त्योहार का हिस्सा बने इसलिए स्थानिय प्रोड़क के काम से जुड़े लोगों को हमें सपोर्ट भी करना है उसमें इस प्रकार के प्रोड़क को शामिल करें इस समय यह अभ्यान इसलिए भी खास है क्योंकि आजहादी के अमरित महोसव के दोरान हम आत्म निर्भर भारत का भी लक्ष लेकर चल रहे हैं जो सही मायने में आजहादी के दिवानों को एक सच्ची स्रद्धान्जली होगी इसलिए मेरा आपसे निवेदन है कि इस बार खादी, हैंडलूम या हैंडिक्राफ इस प्रोड़क को खरिदने के आप सारे रिकॉर्ड तोड़ दे हमने देखा है त्योहारों पर पैकिंग और पैकेजिंग के लिए पॉलितिन बैक्स का भी बहुत इस्तिमाल होता रहा है इसलिए हम स्थानी अतर पर बने हुए नौन प्रास्टिक बैक्स का ही इस्तिमाल करें हमारे हां जूट के, सूट के, केले के ऐसे कितने ही पार्मपारिक बैक्स का चलन एक बार फिर से बढ़ रहा है यह हमारी जिम्मेदारी है कि हम त्योहारों के अवसर पर इनको बढ़ा प्रियावादे और स्वच्चता के साथ अपने और परियावरत के स्वास का भी ख्याल रखें मेरे प्यारे देश्वासियों हमारे सास्त्रों में कहां गया है परहित शरिस धर्म नहीं भाई यानि दूसरों का हीत करने के समान दूसरों की सेवा करने उपकार करने के समान को कोई और धर्म नहीं है। पिछले दिनों देश में समाज सेवा की इसी भावना की एक और जड़क देखने को मिली। आपने भी देखा होगा कि लोग आके आकर किसी न किसी टीबी से पीडित मरीच को गोड ले रहे हैं। उसके पौश्टिक आहार का बीड़ा उठा रहे हैं। दरसल ये टीबी मुक्त भारत भ्यान का एक हिस्सा है जिसका आधार जन भागीदारी हैं करतव्य भावना है। सही पोशन से ही सही समय पर मिली दवाईयों से टीबी का इलाज संभव है। मुझे विश्वास है कि जन भागीदारी की इस शक्ति से वर्थ दो हजार पचीस तक भारत जरूर टीबी से मुक्त हो जाएगा। साथियों केंदर सासित प्रदेश दातरा नगर हवेली और दमन दिव से भी मुझे एक ऐसा उधारन जानने को मिला है जो मन को छू लेता है। यहां के आदिवासिक खेत्र में रहने वाली जीनू रावत्किया जी ने लिखा है कि वहां चल रहे गाम दत्तक कारिकम के तहत मेडिकल कॉलेज के स्टूटन्स ने पचास गाउं को गोड लिया है। इसमें जीनू जी का गाउं भी शामिल है। मेडिकल के इच्छात्र बीमारी से बचने के लिए गाउं के लोगों को जागरुक करते हैं। बीमारी में मदद भी करते हैं और सरकारी योजनाओं के बारे में भी जानकरी दिते हैं। परोपकार की ये भावना गाओं में रहने वालों के जीवन में नई खुशियां लेकर आई है। मैं इसके लिए मेडिकल कॉलेज के सभी विद्यार्थियों का अभिनादन करता हूँ। साथियों मन की बात में नए नए विशों की चर्चा होती रहती हैं। कई बार इसकारकम के जरिये हमें कुछ पुराने विशों की गहराई में भी उतरने का मोका मिलता है। पिछले महिने मन की बात में मैंने मोटे अनाच और वर्ष 2023 को इंटरनेस्टरन मिलेटियर के तौर पर मनाने से जूरी चर्चा की थी। इस विशय को लेकर लोगों में बहुत उत्सुकता है। मुझे ऐसे धेरों पत्र मिले हैं जिसमें लोग बता रहे हैं कि उन्होंने कैसे मिलेट्स को अपने दैनिक भोजन का हिस्सा बनाया हुआ है। कुछ लोगों ने मिलेट्स से बनने वाली पारमपारिक बेंजनों के बारे में भी बताया है। ये एक बड़े बडलाव के संकेत है। लोगों के इस उत्साओं को देखकर मुझे लगता है कि हमें मिलकर एक इबुक तयार करनी चाहिए जिसमें लोग मिलेट्स से बनने वाले डिसेस और अपने अनुभवों को साजा कर सके। इससे इंटरनेशनल मिलेट येर शुरू होने से पहले हमारे पास मिलेट्स को लेकर एक पब्लिक एंसाइक्लोपीडिया भी तयार होगा और फिर इसे माई गौव पॉर्टल पर पब्लिस कर सकते हैं। साथियों मन की बात में इस बार इतना ही लेकिन चलते चलते मैं आपको नेशनल गेम्स के बारे में भी बताना चाहता हूँ। 29 सितंबर से गुजरात में नेशनल गेम्स का आयोजन हो रहा है। इस बड़ाई खास मोका है क्योंकि नेशनल गेम्स का आयोजन कई साल बाद हो रहा है। कोवीड महमारी की वज़र से पिछली बार के आयोजनों को रत करना पड़ा था। इस खेल प्रतियोगीता में हिस्सा लेने वाले हर खिलाडी को मेरी बहुत बहुत शुप कामना है। इस दिन खिलाडियों का उत्सा बढ़ाने के लिए मैं उनके बीच में ही रहूँगा। आप सब भी नेशनल गेम्स को जरूर फॉलो करें और अपने खिलाडियों का होसला बढ़ाएं। अब मैं आज के लिए विदा लेता हूं। अगले महिने मन की बात में नए विशयों के साथ आपसे फिर मिराकात होगी। धन्यवाद। नमस्कार।